मैं हूं आपका टीचर, आपका दोस्त Manas Patnaik, और अगर आप भी Engineeringdrawing को बिल्कुल डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं तो मेरे कोर्स में एनरोल करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक। ओके, तो अब हम आ गए हैं चौथे नंबर पर, मतलब drawinginstruments box. अब Instrument Box के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब आप बोलोगे सर कॉम्पस होता है, वो भी एक छोटा और एक बड़ा, डिवाइडर होता है छोटा बड़ा, ठीक है। इसके अलावा चांदा मतलब Protractor होता है, स्केल्स भी होते हैं, काफ़ी कुछ रहता है, बहुत सारी चीज़ें। तो सब पर एक एक करके चर्चा करते हैं। देखिए सबसे पहले आप देखिए इस कॉम्पस पर, कॉम्पस का काम क्या है सर? तो बेटा आप जानते हो सर्कल बनाने के लिए काम आता है, ठीक है। तो ये अगर इसके लेग्स बिल्कुल आप स्ट्रेट रखो ना, हम्म, अगर इसके लेग्स बिल्कुल स्ट्रेट रखो, उसको ऐसे एक्सटेंड कर सकते हो, तो लगभग आप 120 एम एम व्यास का मतलब डायमीटर का सर्कल बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उससे भी अगर ऊपर जाना है तो उस पर भी आते हैं। खैर थोड़ा सा टर्मिनोलॉजी देख लो, इसको लेग वन और इसको लेग टू कहते हैं। These are the two legs. ये जो लेग्स है ना, ऐसा करके आप ओपन कर सकते हो, मतलब इस पॉइंट के अबाउट ये जो है ओपन हो जाते हैं, इसको हम कहते हैं हिंज, समझ गए। अच्छा दूसरी बात, यहां पर देखो ये, ये जो एंड है यहां पर लगे रहता है स्टील, स्टील का एक नीडल लगे रहता है, और ये वाला जो एंड है यहाँ पर लगे रहता है पेंसिल, पेंसिल की नोक लगी रहती है, लेड आता है, ठीक है, जिसको सैंड पेपर में घस करके हम लोग नुकीला बनाते हैं, किया होगा आपने कॉलेज में या स्कूल में, ठीक है जी। आ, तो यहाँ पर ये हो गया पॉइंटेड नीडल, मैं थोड़ी देर के लिए गायब हो जाता हूँ, ये गायब हो गया मैं, ठीक है। और यहाँ पर ये है पेंसिल लीड, राइट, ये डिटैचेबल रहता है, आपको बताते हैं यहाँ पे इंक पेन भी लगाने का ऑप्शन रहता है, खैर हम लोग कभी करते नहीं है उस चीज़ को, पेंसिल लेड है, ओके। अच्छा इसके अलावा अगर आप देखो तो यहाँ पे, यहाँ पे घुटना बना हुआ है, घुटना समझते हो ना, एक जॉइंट बना हुआ है, यहाँ पर भी जॉइंट बना हुआ है, तो इसके अबाउट ना आप मोड़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी सुविधा है, तो ये इसको हम कहते हैं नी जॉइंट, इधर भी और इधर भी। अब ऐसा क्यों है सर? तो देखिए कई बार ऐसा होगा कि आपको इससे भी अधिक डायमीटर के सर्कल्स खींचने पड़ेंगे। इसका अगर रेडियस देखोगे तो 60 एम एम का होगा, अगर आपको 60 एम एम से भी ऊपर जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इन जॉइंट्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा, नी जॉइंट्स का। लेकिन आपको ये इंश्योर करना है कि देखिए नी जॉइंट्स जो है ये बिल्कुल सीध में है, ये अगर आपका सरफेस है बिल्कुल सीध में परपेंडिकुलर है, अगर ये सरफेस है तो ये वाला पैर जो है ये भी परपेंडिकुलर है, आपको परपेंडिकुलर रखना है पहले, उसके बाद एक लेफ्ट हैंड से इसको पकड़ना है, किसको, टोपी को, ठीक है, और राइट हैंड से बस थोड़ा सा सरकाते हुए आपको उसको घुमा देना है, तो वो काम हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं वापस से आता हूँ स्क्रीन में, एक मिनट, ये देखिए, ठीक है, ये हो जाता है काम, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये इस प्रकार से 90 डिग्री के एंगल पे सेट करते हैं, आप ड्राइंग शीट के साथ या ड्राइंग बोर्ड के साथ, राइट, तभी आप खींचना। अच्छा, इसके अलावा आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दो, यहाँ पर ये जो नीडल वाला पॉइंट है, ये क्योंकि शीट के अंदर वो होल हो जाता है ना शीट में, वो अंदर चले जाता है, तो लगभग एक एम एम नीचे अगर गया तो आपको इस वाले पोर्शन को, नीडल वाले पॉइंट को थोड़ा सा अधिक रखना है। मेरा सुझाव रहेगा कि एक एम एम ज़्यादा रखो, ठीक है, अंदाजे से, ज़्यादा टेंशन मत लेना, राइट। उससे क्या होगा कि भाई ये, ये कॉम्पनसेट हो जाएगा, सरफेस और नीडल कॉम्पनसेट हो जाएगा। थोड़ा सा हमेशा नीडल को या स्टील नीडल को हमेशा ज़्यादा रखें पेंसिल एंड के कंपैरिजन में। तो ये तो हुई कुछ बातें लार्ज साइज कॉम्पस से रिलेटेड। अब हम आते हैं लेंथनिंग बार के बारे में। तो बच्चों ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, तो ये सेम चीज़ है ना, इसी में ये वाले सामान को हटा करके यहाँ पर ये एडजस्टमेंट दिया हुआ है। आप लोग पता नहीं ध्यान से देख पा रहे हो कि नहीं, यहाँ पर एडजस्टमेंट दिया हुआ है। जैसे मैंने यहाँ पे पेंसिल का लीड लगाया है तो आप इसको ओपन करो, ये खुल जाता है यहाँ से। और यहाँ पर आप क्या कर दो, यहाँ पर आप लगा दो लेंथनिंग बार, ये दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे लेंथनिंग बार लगा दो। इससे क्या होगा, इसका रेंज जो है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो अभी तक हम लोग रेंज कैसे बढ़ा रहे थे, इसको इसके घुटने से यहाँ पे जो नी जॉइंट्स हैं वहाँ से मोड़ करके इसका रेंज बढ़ा रहे थे। अब हम क्या करेंगे, लेंथनिंग बार को पेंसिल वाले एंड पे लगा करके हम इसका रेंज और बढ़ा देते हैं। तो अगर आपको ऐसे सर्कल्स खींचने हैं जिसका कि रेडियस डेढ़ सौ मिलीमीटर से अधिक है, ऐसी परिस्थिति में हम लेंथनिंग बार का इस्तेमाल करते हैं। ओके, <clears throat> एनीवे लेंथनिंग बार भी समझ गए सर, और लार्ज साइज कॉम्पस भी समझ गए। अब आते हैं स्मॉल बो कॉम्पस पे। स्मॉल बो कॉम्पस जैसा उसका नाम लिखा हुआ है ना, अब उसके नाम में ही उसका एक कैरेक्टरिस्टिक, उसकी खासियत जो है वह छुपी हुई है। तो यहाँ पर एक छोटा सा स्क्रू वाला अरेंजमेंट होता है, इस ये प्रिसीशन में ये लार्ज वाले कॉम्पस से काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे सर्कल्स जो है हम इसके ज़रिए खींच सकते हैं। मतलब 25 एम एम से कम रेडियस के जो सर्कल्स हैं, अगर आपको वो खींचने हैं तो मेरा सुझाव ये रहेगा कि आप इस स्मॉल बो कॉम्पस का उपयोग करें, ठीक है जी। याद रखें लेस देन 25 मिलीमीटर्स, ओके, बहुत बढ़िया। अब आते हैं डिवाइडर पर। यार देखो डिवाइडर का काम आप जानते हो, वैसे अगर मैं इस पर टर्मिनोलॉजी पे जाऊँ, इसमें भी दो पैर हैं, यहाँ पे इसके पॉइंटेड स्टील पिन्स हैं, और पहला काम तो ये है कि सर डिवाइड करता है स्ट्रेट लाइन को भी और कर्व को भी, दोनों को डिवाइड कर देता है इक्वल नंबर ऑफ पार्ट्स में, <clears throat> तीन पार्ट में, चार पार्ट में, ठीक है। और दूसरा ये सर डायमेंशंस को शीट के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में अगर हमको ट्रांसफर करना है, उसके लिए भी हम इस लार्ज साइज डिवाइडर का इस्तेमाल करते हैं, ये भी समझ गए, ठीक है। अब बात करते हैं स्मॉल बो डिवाइडर की। देखिए आप जैसा देख सकते हो यहाँ पर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं एक लाइन है जिसका नाम है ए बी, उसको मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड करने का प्रयास कर रहा हूँ। खैर ये जो प्रोसेस होता है ना, पूरा का पूरा हिट एंड ट्रायल रहता है, हो सकता है कभी ज़्यादा हो जाए कभी कम हो जाए, तो थोड़ा सा फाइन ट्यून करने की ज़रूरत पड़ती है। तो <clears throat> कभी भी आपको बड़े ही माइन्यूट बारीक डिविजन्स करने हो, ठीक है, लेकिन बहुत सारे डिविजन्स करने हो, बारीक हो लेकिन बहुत सारे डिविजन्स, इक्वल डिविजन्स करने हो, तो अगेन मेरा सुझाव ये रहेगा कि आप स्मॉल बो डिवाइडर का इस्तेमाल करें।
तो Instrument Box में अभी और भी सारा मटेरियल है, कौन सा है? तो सर Scale भी है। अब देखिए यहाँ पे दो वर्जन हैं Scale के अवेलेबल। अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो है एक से चालू होके यहाँ पे और आगे बढ़ता है, मैंने पूरा बनाया नहीं है। और ये जो है पंद्रह तक, ये पंद्रह सेंटीमीटर वाला Scale है और ये तीस सेंटीमीटर वाला Scale है। इसका क्रॉस सेक्शन जो है वो रेक्टेंगुलर है, इसका क्रॉस सेक्शन कैसा है? ट्रेपीजॉइडल। आप चाहो तो ट्रायंगुलर भी बोल सकते हो, आगे खींचोगे तो एक ट्रायंगल बनेगा। ठीक, मैं लिख देता हूँ, ये <clears throat> ये जो है ये वाला है फ्लैट, ये है ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर। देखिए यहाँ पर डायमेंशन मैं बता देता हूँ, Scale के भी कुछ डायमेंशन हैं मैन्युफैक्चरिंग में, ये दो बाय पंद्रह का और ये तीन बाय तीस का, ठीक है जी, तीन बाय तीस का। ये यहाँ पर थोड़ा सा आ, ये ट्रायंगुलर है, ठीक है। अच्छा इसके अलावा और क्या है सर इसमें? तो बेटा देखिए इसके जो डिविजन, एक तो थिकनेस हो गया, ये है थिकनेस, मोटाई, ये थिकनेस कितना है? ये वन मिलीमीटर के बराबर है। दूसरी बात, क्या क्या नापता है, तो उसको देखने के लिए आप देखो ये जो बड़े बड़ी जो लाइंस खींची हुई है ना, बड़े डिविजन्स जो है वो सेंटीमीटर को रिप्रेजेंट कर रही है। ये जो छोटे छोटे डिविजन्स हैं ये मिलीमीटर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो सेंटीमीटर और मिलीमीटर मैंने लिख दिया। तो यही है Scale में, इससे ज़्यादा और कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। प्लास्टिक का बना होता है और इसमें और क्या बना है, ठीक है। <clears throat> प्लास्टिक का भी होता है सर और लकड़ी का भी होता है। पुराने ज़माने में तो वुड के स्केल्स होते हुआ करते थे, ठीक है, टीचर मारने के भी इस्तेमाल करते थे उससे, ओके। <laughs> आजकल तो नहीं मारते। एनीवे anyway, आजकल प्लास्टिक का Scale जो है वो काफ़ी प्रचलन में। इसके बाद हम बात करते हैं Protractor की। आप इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, इसको यूज़ कैसे करते हैं ये सबको पता है आपको। हर एक डिवीजन एक डिग्री का होता है, याद रखें वन डिग्री, ये उसका लीस्ट काउंट है। और ये जो रहता है ना Protractor, भाई Protractor बना जो है वो सर्कल को काट के ही तो बना है, सेमी सर्कल तो है, तो उसका डायमीटर कितना है? तो सर उसका डायमीटर है सौ मिलीमीटर का। इस बात का आप बिल्कुल ख्याल रखें। दूसरी बात आती है French curve की, तो यार इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। French curve का मेन काम ये है टू ड्रॉ दी कर्व्स, ठीक है। ये ये भी और ये भी, ये दोनों के दोनों क्या है, ये एक ही चीज़ है, ये French curve है। आजकल मार्केट में एक नया मटेरियल आया है, उसको हम कहते हैं फ्लेक्सी कर्व, ठीक है, तो इसलिए मैंने इसको भी ऐड कर दिया है। अगेन पर्पस क्या है सर, कर्व बनाना है। तो पहले तो हमारे पास जब पॉइंट मिल जाते हैं तो हम क्या करते हैं, पॉइंट एक हल्का सा एकदम स्केच करते हैं, हल्का सा लाइन रफ में स्केच करते हैं, और उसके बाद हम प्रॉपर तरीके से French curve को उन पॉइंट्स को जमा करके उसके अलोंग हम फिर वहाँ पर सही पेंसिल से, मतलब एच या टू एच पेंसिल से फिर हम लोग एक कर्व खींचते हैं, ठीक है। French curve भी समझ गए। अब अगले सेशन में देखेंगे ड्राइंग पेपर्स के बारे में, काफ़ी बढ़िया कहानी है, ठीक है, तो मज़ेदार होगा सेशन अगला भी, वो भी ज़रूर देखना। Good day.